इस Corona काल में जब मेहमान नवाजी बंद है और लोग अपने घरों में कैद होने को मजबूर है, तो ऐसे संकट के समय में समाजसेवी संस्था के कुछ लोग गरीबों के लिए फरिश्ता बनकर सामने आए हैं। भोपाल के हमीदिया अस्पताल के पास समाजसेवी संस्था से जुड़े लोग गरीबों को मुफ्त खाना खिला रहे हैं। संस्था से जुड़े लोग हर सोमवार और गुरुवार को अस्पताल में लोगों को खाना बांटते हैं। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं इस पर हमारे संवाददाता शुभम गुप्ता।
इस Corona काल में हम देख रहे हैं कि लगातार मामले बढ़ते जा रहे हैं। एक तस्वीर आपको भोपाल के हमीदिया हॉस्पिटल की दिखा रहे हैं, जहां पर कुछ लोग ऐसे भी सामने आए हैं जो मरीजों को ख़ास तौर पर खाना बांटने का काम कर रहे हैं। ये तस्वीरें आप हमीदिया अस्पताल की ही देख रहे हैं, जहां पर एक संस्था के द्वारा कोशिश की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है वो भोजन दिया जा सके, क्योंकि जिन लोगों का इलाज चल रहा है उनके परिवारजन भी कहीं ना कहीं यहाँ पर आते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो यहीं पर ही रहते हैं, घर नहीं जा पाते हैं। ऐसे लोगों को लेकर ख़ास तौर पर यह सुविधा जो शुरू की गई है। पास में ही कोविड वार्ड जो है वो बनाए गए हैं। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं और यहाँ पर रहने वाले ये जितने भी मरीज़ हैं, इनके हाथों में आप ये तस्वीरें देख ही रहे हैं कि कम से कम इन्हें खाना जो है वो नसीब हो रहा है। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कि ज़्यादातर लोग यहाँ पर पहुँचते हैं और उन्हें खाना जो है वो वितरित किया जाता है। एक दिन में अगर हम बात करें तो 500 से 600 लोगों को ये संस्था जो है वो भोजन दे रही है। इनसे बातचीत भी हम करते हैं कि इनका क्या कुछ कहना है कि कब से ये शुरू हुआ है और कब तक ये चलता रहेगा, क्योंकि जब लॉकडाउन लगा था उस समय भी हमने देखा था सारी दुकानें बंद थी, इस तरह से लोग आगे आए थे। आपसे बातचीत करते हैं, आप बताइए क्या नाम है आपका?
आ, मेरा नाम है विकास शर्मा।
विकास जी, ये बताइए कि ये आ, कब से आप लोगों ने ये सिलसिला शुरू किया है जब आप लोगों को भोजन बांट रहे हैं?
इसमें हम लोगों को एक महीने से ऊपर का समय हो गया है और हर हफ्ते लगभग 600 लोगों को हम इसमें जो है बेनिफिट देते हैं कि अभी जो कोविड का टाइम चल रहा है काफ़ी टफ टाइम है। कई बार ऐसा होता है कि इंसान आइसोलेशन में चला गया, घर वाले भी इतनी हेल्प नहीं कर पाते, तो उसकी वजह से हमारा मानना ये है कि कोई भी व्यक्ति भूखा नहीं रहे, हर इंसान को खाना प्रॉपर मिले। तो हमारी कोशिश रहती है हर मंडे और थर्सडे को हम इस चीज़ को करते हैं। और अभिषेक है, अभिषेक भी मुझसे पहले से जुड़े हुए हैं और ये भी इस चीज़ में काफ़ी एक्टिव हैं।
जी जी अभिषेक।
जी, मेरा नाम अभिषेक रावत और मैं द मन्नत फाउंडेशन से पिछले एक साल से जुड़ा हुआ हूँ। और देखा जाए तो पिछले एक महीने से हम लोग हर हफ्ते कम से कम 600 लोगों को भोजन, जो भी हमारी एक सेवा होती है, हम लोग भोजन दे रहे हैं। यहाँ पे जैसे भी ज़रूरतमंद लोग आते हैं, हॉस्पिटल में आते हैं और काफ़ी जगह लोग वाग परेशान होते हैं, उनको प्रॉपर एक मील प्रोवाइड नहीं होता है। तो एक मन्नत फाउंडेशन जिनकी संस्थापक हैं दिव्या राय जी, जो कि पिपरिया में है, उनकी सहयोग से ऐसा कुछ मुमकिन करने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको।
मुहिम यहाँ पर आ, हमें देखने को मिल रही है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिन्हें आ, दिन में खाना नसीब नहीं होता है। ऐसे लोगों के लिए ख़ास तौर पर ये लोग सामने आए हैं और हम देख रहे हैं कि इस अस्पताल में भी कई मरीजों को खाना नसीब हो रहा है। वीडियो हिमांशु के साथ शुभम गुप्ता, न्यूज़ स्टेट, भोपाल।